तो गाइस हमारे बहुत सारे भाई लोगों का ये कमेंट आ रहा है कि एसआईपी म्यूचुअल फंड विड्रॉल करने के बाद अभी तक उनके खाते में एसआईपी का पैसा नहीं आया है, ना ही फंड में ऐड हुआ है। किसी को एसआईपी विड्रॉल किए हुए तीन दिन हो गए, किसी को चार दिन हो गए, किसी को पाँच दिन हो गए, लेकिन अभी तक एसआईपी का पैसा उनके खाते में नहीं आया है। आपने ग्रो के थ्रू, चाहे एंजल वन के थ्रू, किसी भी ब्रोकिंग एप्लीकेशन के थ्रू अगर आपने एसआईपी विड्रॉल किया है और अभी तक आपके खाते में पैसा नहीं आया, तीन दिन हो गए, चार दिन हो गए, तो आप लोगों के मन में जो भी डाउट होगा कि आखिर एसआईपी का पैसा कितने दिनों के बाद खाते में आता है और अभी तक आपके खाते में जो है कि एसआईपी विड्रॉल का अमाउंट क्यों नहीं आया, तो आप लोगों के मन में जो भी डाउट होगा सारा का सारा डाउट इस वीडियो में क्लियर होने वाला है। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, जिससे कि आप लोगों को सही और सटीक जानकारी मिल सके। देखिए, अगर आपने किसी भी ब्रोकिंग एप्लीकेशन के थ्रू एसआईपी किया है और एसआईपी करने के बाद विड्रॉल करने में, विड्रॉल होने में काफ़ी समय लग रहा है, काफ़ी लेट लग रहा है, अभी तक आपके खाते में अमाउंट नहीं आया है, तो सबका जवाब एक ही होने वाला है, चाहे आप किसी भी ब्रोकर के थ्रू आपने एसआईपी किया हो। ठीक है, तो बेसिकली बता दें कि जब आप लोग एसआईपी विड्रॉल करते होंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर जो भी यहाँ पर मैंने एक एसआईपी किया था Tata small cap fund direct growth में, ठीक है, और मैंने इसे विड्रॉल करना चाहा है। ठीक है, और यहाँ पर आप टाइम देख लीजिए, यहाँ पर देखिए अनाउंस ट्रांसफ़र बाई का यहाँ पर डेट, एनबी का डेट है, प्लस यहाँ पर ऑर्डर प्लेस का डेट है। ठीक है, तो आप लोगों का जो भी मन में डाउट होगा यहीं से क्लियर हो जाएगा। आप लोगों को ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि आपकी आपका फंड में पैसा क्यों नहीं ऐड हुआ। आप एक चीज़ नोटिस करेंगे कि यहाँ पर स्टेटस में आप लोगों को यहाँ पर ऑर्डर प्लेस का यहाँ पर ऑप्शन शो करता है। ठीक है, ऑर्डर प्लेस का, ऑर्डर प्लेस का यहाँ पर एक ऑप्शन आप लोग को दिख जाएगा छः नवंबर 2024 पाँच बज के सत्ताईस मिनट पर। ठीक है, यानी कि पाँच बज के सत्ताईस मिनट पर मैंने ऑर्डर को यहाँ पर प्लेस किया है, यानी कि मैंने रिडीम का रिक्वेस्ट यहाँ पर डाला है। ठीक है, और यहाँ पर एक और आप डेट देख लीजिए कि ऑर्डर जो है कि अप्रूव्ड बाई एक्सचेंज। ठीक है, यानी कि ऑर्डर मेरा जो अप्रूव किया जाएगा एक्सचेंज के द्वारा, ये इसका टाइम आप लोग देख लीजिए सेम डे है, यानी कि जो एक्सचेंज है, जो भी ब्रोकर है, उसने मेरे ऑर्डर को कंफर्म कर दिया है। ठीक है, अप्रूव कर दिया है पाँच बज के अट्ठाईस मिनट पर, यानी कि पाँच बज कर के सत्ताईस पर मिनट पर मैंने ऑर्डर किया है। ठीक है, इसके बाद पाँच बज कर के अट्ठाईस मिनट पर मेरा अप्रूव भी कर दिया गया है, यानी कि मैंने जो भी यहाँ पर एसआईपी किया है, एसआईपी का अमाउंट मुझे हंड्रेड परसेंट मिलेगा। ठीक है, अप्रूव हो चुका है, लेकिन कब तक मिलेगा इसके बारे में आप लोगों को जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी है। अदरवाइज़ आप लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान होंगे, क्योंकि किसी का तीन दिन हो गए, किसी का चार दिन हो गए, अभी तक फंड जो है कि अकाउंट में नहीं आया है। ठीक, तो बेसिकली आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि जब आप लोग दिन में दो बजे के बाद अगर आप ऑर्डर लगाते हैं, ठीक है, तो आप लोगों का वो सेकंड डे में ही काउंट होता है। यानी कि अगर आप पाँच तारीख को अगर आप शाम को अगर तीन बजे ऑर्डर लगाते हैं तो आपका नेक्स्ट डे यानी कि छः तारीख में ही काउंट होगा। तो अभी के केस में मैं अगर पाँच बज कर के सत्ताईस मिनट पर अगर मैं ऑर्डर लगा जाऊँ तो यह नेक्स्ट डे यानी कि सात तारीख में ही जो है कि काउंट होगा।
ठीक है। और बेसिकली बता दें कि कई सारे कंडीशंस भी होते हैं जिस पर डिपेंड होता है, किसी का चार दिन में आ जाता है, किसी का पाँच दिन लग जाता है, किसी का छः दिन भी लग जाता है, ठीक है। देखिए कई सारे कंडीशंस हैं। कंडीशंस का मतलब ये है कि मैं भी आप जो है कि जो है कि फ्राइडे को अगर आप ऑर्डर लगा रहे हैं, यानी कि शुक्रवार को आप जो है कि SIP request, withdrawal request का ऑर्डर लगाते हैं, तो मे भी इसमें आप लोगों को पूरे हफ्ते भर का टाइम लग सकता है, पाँच दिन का भी टाइम लगता लग सकता है, क्योंकि सैटरडे संडे आप लोगों को पता होगा कि मार्केट ऑफ का टाइम है। प्लस अगर बीच में कोई पब्लिक हॉलीडे आ गया तो उस दिन भी मार्केट क्लोज रहता है और वो नॉन वर्किंग डेज होता है, उस दिन आपका काउंट नहीं होगा, ठीक है। तो आप लोगों को बता दें कि इसमें आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जिस दिन संडे या फिर पब्लिक हॉलीडे रहेगा, ठीक है, वो दिन आपका काउंट नहीं होगा, उसके नेक्स्ट डे ही काउंट होगा। यानी कि अगर मेरा एसआईपी का जो डेट यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मुझे जो विड्रॉल का यहाँ पर एनएफी डेट दिया गया है ग्यारह नवंबर का दिया गया है, ठीक है। तो ग्यारह नवंबर के बीच में अगर कोई पब्लिक हॉलीडे आ जाता है या फिर संडे आ जाता है, ठीक है, तो वो एक दिन और ज़्यादा काउंट होगा। तो आप लोग को बिल्कुल भी नहीं हड़बड़ाना है, आप लोग को दो से तीन दिन और भी वेट कर लेना है। इसके बाद करीबन चार से पाँच दिनों के अंदर में आपके फंड में पैसा ऐड हो जाएगा, आपके खाते में आ जाएगा, ठीक है। आप लोग को परेशान नहीं होना है। और अगर ज़्यादा आप लोग को परेशानी हो रही है, अभी तक नहीं आया, आठ दिन हो गए, दस दिन हो गए, तो आप लोग सिंपली जिस ब्रोकर में आपने विड्रॉल किया है उसके कस्टमर केयर में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। I hope इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को हेल्प जरूर।